Hello friends, welcome to my channel. तो आज के वीडियो में मैं यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ प्रिंस कट ब्लाउज़ पे पैड कैसे ऐड किया जाता है। तो यहाँ पे हमने कटिंग करके ले लिया है, ये सेंटर वाला पार्ट है और उसके साइड वाले ये पार्ट हम साइड में रखते हैं। और अब हम पहले नेक का यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। तो इस तरह से राउंड नेक मैंने किया हुआ है, उसको प्रेस करके मैं दूसरी तरफ भी सेम मार्क करूँगी और इसको ऊपर से हम कैनवास रखेंगे। तो ये नेक का जितना हमारा विड्थ है उससे हम एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने कैनवास लिया है। अब हम इसको कैनवास के ऊपर भी ड्रॉ करेंगे और इसको पिनअप करके सिक्योर करके ले लेंगे और फिर यहाँ पे हम स्टिच करेंगे और स्टिच करके हम इसको अंदर वाला जो पार्ट है वो कट करके निकाल देंगे। अब यहाँ पे हल्के हल्के हम नॉच लगाएंगे और पलट कर अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारा नेक वाला पार्ट रेडी हो गया है। अब हम इसके साइड के पार्ट इसको अटैच करेंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, जो अस्तर वाला पार्ट है वो अस्तर के यहाँ ज्वाइन करना है और उसकी स्टिचिंग जो है अंदर से आ जाएगी और फैब्रिक वाला इस तरह से इसके ऊपर रखना है और नीचे से हमें ये ज्वाइन करना है। को हम इसको डबल स्टिच करके ले लेते हैं ताकि ये फैब्रिक अच्छे से स्टिच हो जाएगा। उसके बाद हम इस तरह से अस्तर स्टिच करेंगे। अब अस्तर को हम इस तरह से नीचे से जॉइन करेंगे। हमने जैसे फैब्रिक को ऊपर से किया था, पीस को नीचे से, यानी कि क्या हो जाएगा, दोनों जो स्टिचिंग है वो अंदर की तरफ रहेगी और बाहर के साइड में पूरा फिनिशिंग आ जाएगा, ताकि ये हमारा स्टिचिंग कहीं पे भी नहीं दिखेगा।
तो यहाँ पे ये स्टिच करके हो गया है। अब सेम हम दूसरी साइड पे भी इसी तरह से स्टिच करके ले लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक साइड हो गया है, अब एक साइड में सेम हम स्टिच करेंगे। अब यहाँ पे हमारा स्टिचिंग होने के बाद हम इस तरह से नीचे से दोनों तरफ से थ्री इंच का मार्क करेंगे अस्तर पे ही, और यहाँ पे हम कप्स लगाएंगे यानी कि पैड ऐड करेंगे। इस तरह से उसको फोल्ड करना है और सेंटर में एक मार्क करना है। अब हम इसको यहाँ से स्टिच करेंगे। तो इस तरह से रखना है और जो फैब्रिक बाहर में आ जाता है स्टिचिंग करने के बाद, यानी कि वहाँ से हम उसको ऐड करेंगे ताकि ये कहीं पे भी अंदर से इसकी स्टिचिंग नहीं दिखती है। इसीलिए ये जो हमने मार्जिन लाइन होती है वहीं पे हम इसको स्टिच करेंगे। तो इसी तरह से हम दूसरा वाला भी ऐड कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने दोनों पैड ऐड कर लिए हैं। अब साइड में से इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि पैड लगाना कितना आसान है और कितना सिंपल है। तो आप इसी तरह से आप भी पैड लगाओ, बहुत ही अच्छे से फिटिंग भी बैठ जाती है और ब्लाउज़ में भी परफेक्ट आ जाता है। Thank you.